प्रथम मित्रों, आप सभी लोगों को, साथियों, अमन शर्मा जी का बहुत तहे दिल से जो है सादर प्रणाम। साथियों, मैं आप सभी लोगों से या जो है शासन एवं प्रशासन के साथ साथ जिलाधिकारी महोदय प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश यशवी साहब और माननीय मुख्यमंत्री जी को मैं अवगत कराना चाहता हूँ कि प्रतापगढ़ में कोटेदारों की तानाशाही नहीं चलेगी और इसी कड़ी में वो उपरोक्त में राशन की दुकान पे जब राशन लेने गए थे तो हमने अवगत कराया उनको कि आपका राशन कम रहता है, आप कृपया कांटा बाट को सही करवा लें और सरकार के द्वारा जितनी निर्धारित राशन जो है शासन के द्वारा बताया गया है उतना ही मिलना चाहिए। देखिए, समस्या ये है कि आप उनके यहाँ अट्ठारह किलो लीजिए, बाज़ार में ये सोलह किलो रहता है, साढ़े सोलह किलो, चौदह किलो रहता है। तो मैं ये कहता हूँ कि यदि अगर किसी भी प्रकार से कोटेदार को ये समस्या हो रही है कि राशन बताते हैं कि राशन सरकार कम देती है या बोरे में कम रहता है या हमको समझ पैसा नहीं मिलता है, तो फिर वो जब जनता के सेवक हैं तो राशन को रिसीव ही क्यों करते हैं? रिसीव ही ना करें, क्यों करते हैं? अगर कोटा चलाने की शक्ति नहीं है, जब कम देना है, गरीबों को राशन दे खाना है, तो सरकार को चाहिए कि गरीबों को राशन कोटेदार उसे बनाए जो निष्पक्ष भाव से गरीबों की सेवा करे। जरूरी नहीं है कि घाघ किस्म के आदमी को जो धमकी दे, हमको धमकी दिया गया है, गाली दिया गया है, मारने की जान से धमकी दी जा रही है। अगला वीडियो मैं साक्ष्य के तौर पर सभी यूट्यूबर साथियों को, शासन एवं प्रशासन को पेश करता हूं। हम रहे या ना रहें, लेकिन शासन प्रशासन से मैं कहता हूं कि भ्रष्टाचार को खत्म करना चाहिए। योगी राज में बुलडोजर बाबा की सरकार में कोटेदारों पर चलेगा बुलडोजर। कोटेदार अगर सहयोगी है, गरीबों का राशन एक किलो क्यों खाते हैं? अगर आपको लेना है तो सरकार से कहिए कि हमको जीवन यापन करने के लिए गरीबों का राशन ही खाना है, एक किलो दे कि दो किलो चार किलो एक यूनिट कम रहता है, ऐसा क्यों? साथियों, हाथ जोड़कर आग्रह करता हूं, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा पूरे प्रदेश में शेयर करें और सरकार तक हमारी बात को पहुंचाएं और कोटेदार के ऊपर सख्त कार्रवाई की जा सके, ताकि जब एक बूथ अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के बूथ अध्यक्ष को जब धमकी दिया जा रहा है साथियों, कहीं ना कहीं से भारतीय जनता पार्टी के सरकार में, तो फिर मैं सुरक्षित, जब मैं नहीं, मैं इतने बड़े पद पे हूं, हमारी बात सरकार तक पहुंचती है, जब हमें धमकी जीत दी जा रही है, मैं सेफ नहीं हूं, तो आम पब्लिक सुरक्षित नहीं। यह मेरा बयान है और इस बयान को मैं साक्ष्य के रूप में अभी दर्ज करवा कर करवाना चाहता हूं आप सभी के समक्ष। और यदि देखिए कोई भी हो, गरीब से गरीब व्यक्ति हो, लेकिन अगर उसको स्वजातियों के सामने कोई गाली देगा तो कोई भी स्वाभिमान के खिलाफ कौन समझौता करेगा?
उसका नाम दीजिए। अगर कोई करे या ना करे, अगर हमें कुछ होता है, अगर हमें खरोंच भी आती है तो इसके लिए कोटेदार गोपालापुर प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश का जिम्मेदार होना चाहिए। यह अमन शर्मा जी का बयान है। संपर्क करने के लिए मेरा मोबाइल नंबर है छिहत्तर बावन ज़ीरो दो चौवालीस इकतीस। मित्रों, यह वीडियो मैं अपने दुख दर्द को बयां करते हुए, हमें ये नहीं है कि एक किलो राशन मिलता है, हमारी समस्या नहीं है, अपितु यह पूरे प्रदेश के लोगों की समस्या है और समस्याओं को दूर होना चाहिए। मित्रों, इसी कड़ी में जय श्री कृष्ण, राधे राधे।